नमस्कार, SPN9news में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ दिनेश कुमार। दिल्ली की राजनीति की बात करें तो खुद अरविंद केजरीवाल अभी जेल की सलाखों के पीछे से बाहर आए भी नहीं थे कि आम आदमी पार्टी की मुश्किलें फिर से बढ़ती हुई नजर आ रही हैं। ओखला से विधायक अमानतुल्लाह खान के घर पर ED ने सवा आठ बजे के करीब रेड मारी, छापेमारी की। अमानतुल्लाह खान के घर से कई अहम दस्तावेज भी उनको बरामद किए गए और इसके साथ-साथ ED की टीम ने अमानतुल्लाह खान को गिरफ्तार कर लिया। आपको बता दें कि वक्फ बोर्ड की परिसंपत्तियों में अनियमितताओं के चलते वक्फ बोर्ड की वित्तीय प-, यहाँ पर जो, अ, तमाम कार्यशैली थी उसमें अनियमितताओं के चलते और इसके साथ-साथ वक्फ बोर्ड के जो तमाम पद होते हैं उन पर अपने लोगों की भर्ती को लेकर के यहाँ पर ओखला के विधायक अमानतुल्लाह खान पर पिछले दो साल से कार्यवाही चल रही थी और ऐसे में ED ने उन्हें सुबह उनके घर से दबोच लिया। ओखला आवास से ही उनकी गिरफ्तारी हुई और इसके बाद ED पूछताछ कर रही है। लेकिन बड़ा सवाल ये खड़ा हो गया है कि क्या अब आम आदमी पार्टी के और भी नेता यहां से जेल की सलाखों के पीछे जाते हुए नजर आएंगे। बड़ा सवाल ये खड़ा हो गया है कि अमानतुल्लाह खान की गिरफ्तारी के बाद अब अरविंद केजरीवाल पर क्या अभी भी यहां पर जेल में ही रहने का कहीं ना कहीं एक प्रोविजन तैयार किया जा रहा है। ED और सीबीआई के मामले में जहां अरविंद केजरीवाल के खिलाफ मामला लंबित है, तो सीबीआई के खिलाफ जो सीबीआई ने अरविंद केजरीवाल के खिलाफ जो चार्जशीट पेश की थी, उस चार्जशीट के मामले में अगली सुनवाई यहां पर पांच सितंबर को दिल्ली हाईकोर्ट में होने वाली है। आपको बता दें कि ED के मामले में सुप्रीम कोर्ट से अरविंद केजरीवाल को जमानत मिल गई थी, लेकिन सीबीआई की एंट्री के बाद अरविंद केजरीवाल जेल की सलाखों के पीछे ही फंसे हुए हैं और विधानसभा चुनाव से पहले क्या केजरीवाल जेल की सलाखों के पीछे से बाहर निकल पाएंगे, ये एक बड़ा सवाल खड़ा हो रहा है। आपको बता दें कि लगातार भारतीय जनता पार्टी यहां पर आम आदमी पार्टी और अरविंद केजरीवाल को कहीं ना कहीं घेरने का प्रयास करते हुए नजर आ रही है। दिल्ली में विधानसभा चुनाव में छह महीने का वक्त बाकी है और ऐसे में अरविंद केजरीवाल यदि जेल की सलाखों के पीछे से बाहर नहीं निकल करके आते हैं तो आम आदमी पार्टी के लिए बड़ा झटका हो सकता है। बड़ा झटका यहां पर आम आदमी पार्टी के लिए इसलिए भी हो सकता है क्योंकि तमाम जिन नेताओं की यहां पर रिहाई हुई है जेल से, चाहे मनीष सिसोदिया की बात करें, sanjaysingh की बात करें या फिर आतिशी सिंह और सुनीता केजरीवाल, ये ऐसे नेता हैं जो कहीं ना कहीं आगामी वक्त में दिल्ली के मुख्यमंत्री को लेकर अपने दावेदारी पेश कर रहे हैं। मनीष सिसोदिया लगातार दिल्ली के लोगों से यहां पर मुलाकात करते हुए नजर आ रहे हैं। अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी के बाद से उनकी रिहाई तक का जो पूरा ये एक वक्त रहा है, जो समय सीमा तय की गई है, इस समय सीमा में उनकी रिहाई न होना कहीं ना कहीं उनके राजनीतिक भविष्य पर भी यहाँ पर सवाल खड़े कर सकती है कि आखिरकार यदि अरविंद केजरीवाल जेल की सलाखों के पीछे से बाहर नहीं निकलते हैं तो फिर आम आदमी पार्टी दिल्ली में वाकई में क्या कमजोर होती हुई नजर आएगी। अब मनीष सिसोदिया, sanjaysingh जैसे नेता लगातार सीएम की कुर्सी को लेकर ताल ठोक रहे हैं। मनीष सिसोदिया पदयात्राएं कर रहे हैं, पार्टी के पदाधिकारियों से मिल रहे हैं और जाहिर तौर पर दिल्ली की राजनीति में बड़ा सियासी परिवर्तन लाने की कोशिशें एक बार फिर से आम आदमी पार्टी करती हुई नजर आ रही है। अब देखना यह होगा कि केजरीवाल के चेहरे पर ही चुनाव लड़ती हुई आम आदमी पार्टी नजर आएगी या फिर कोई और चेहरा उभर कर सामने आने वाला है। फिलहाल इस खबर में इतना ही। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए SPN9news।